कैसे हैं आप लोग उमीद है कि बिल्कुल ठीक ठाक होंगे सब्सक्राइब बैट के गुणाव जामन जो कि बहुत इसान है वीडियो पूरी देखिएगा कहीं भी स्किप मत किजिएगा विगोस बहुत से टिप्स हैं हम चलते हैं चाशनी के तरफ जो कि बहुत ही आसान है लेकिन एक बात का याद रखिएगा कुछ टिप्स हैं जो कि आपने मांड में रखनी है क्योंकि थोड़ी से भी घलती टेस्ट को चेंज कर देती है अचा में पस यहां पर एक कप चीनी है और यहां पर डेट का पानी है का लाओ कर दे लिए यहां पर मैंने दोस्ते तीन डाफ जो थे सिरकी के लिए सिरका नहीं है तो आप टार्टरी थोड़ी जी जीवी तर आप लीमू थोड़ा से डाल दिए उसको क्या होते कि जीजा है वहां बैठती है और इसपर ग्राइच को पड़ीए और भरीक से दू चाश्री मनाने के लिए ये देड़ कप पानी दोबारा से मैं रिवायस प्रवादूंगी इस तरह एक कप चीनी सिर्का थोड़ा सा लाइची का पाउडर और साथ में केवडा एसेंस ये देखें इसको मिक्स कर लेना है ज़ादा गाडा नहीं बनाना जादा पर बनाएं तो फिर वो ज ज़नाने से रहे हैं कि अध्यार और उपर से मीठे मीठे हो जाते हैं तो हमने इसको दाडा गाडा नहीं करने चीनी जो मैंकों प्रुमाल करें को किरी भेड़ करीया है अब लादा पतलीकी कि द drafting 3-4 मिंट मैंश को पॉआल 13े मीट मैंशेट करें को हने था कृपल व्यक्तिक है शार है साथ मिन्ट करेंगे साथ सर्ग तर बाती हों जो कितना यूजए करना हम आपके पस अगर मलाई में यूज़ कर सकते हैं हैं यहांrib अब शुर्स और भर के खोप्रा पाउडर का और यहां पीजियां कीज्त तरह के रिंडें और पहला के जाय बाथ कोष्छा उन्हांडर तें तायर मीजेन यह जाया नहीं तो कि यहां फ rubbish एक पिसपी कर लोगर करिय गड़ाएं है çek अजिस कर सकते हैं आप चीज़े मायें विजिए कि डूब बनानी है वो प्राइब नहीं जादा सख्टना नहीं जादा नर्म बनानी है क्योंकि अगर सख्त बनी तो उसके अंदर शीरा जजब नहीं होगा और अगर जब वो नरम जादा बनी तो जब आप फ्राइक करेंगे तो वो तूट जाएंगे ठीक है यहां पर आप ने इसको अची तरह से हाथों से मिक्स करके से क्रम से बना लेने च्छोटे पीसिस में को डिवाइड कर देना और यह अगर बड़े बड़े पीसिस में प्रेशान नहीं होना जब आप दूट डालेंगे इसको ची तरह गूंदेंगे तो यह खुद ही च्छोट तैला आड़ कर देंगे तो यह मैं सबसे पर लाईची पाउडर डाला यह भी आदर ऑगा순 मील्क पाउडर मया के लाए नहीं है को कि आफ़को चाली डाला तिया धूछ चंब में जाना okay कमी ओन यह भी फर्क हो जाता है किभी कब बेड और मैलकि बेड़ासमें तूट कम ढल जाती है कुछ बेड़ में जाती है तो आप दो को देखिए कि कितनी सख्टमवन वृसी ही बनानी है और वहीमाबर लाद रिपेट कर तूट जाता ने और ढूरे में रखना है उसको और अपने इ पीस रह जाते हैं और आपको जब आप गोल बना उनकी पेड़े बना रहे तो फिर वह बाहर को निकल आते रहे देखें कम्पलीटली बहुत ही अच्छे था किसमें इसको गूंद लिया है और अब मैं इसके बेड़े बनाना स्टार्ट करते हूं उपर से मैं ऑईल लगा लू बना लिए दिसे पेड़ा बनाते हैं पैड़ा बना लिए उसके बाद मैं ने दर और लगां ना लो याकिए घूरा बनाता है गुलाब आप जामर बना तो क्या सब्सक् rhythm को बैसे दूस्क्त के बनारे दूस्amaan को बना तो निक दर था को पाउदर के週त्त चैशे अगर आप ना भी डालें तो नहीं बनता अगर आपने फुली जो है वर एस्पी को फोलो किया हो यह स्टार्टिंग में जब भी आपने कोई चीज स्टार्ट करनी है ना तो छोड़ी टिप्स आपने मायन में रखनी है के पैक्टिस जो है वह इनसान को परफेक्ट बनाती अब हम इसको फ्राइक करेंगे तो यह तो याद अखने है एक तो स्टोष किया तो डीप आप इसको जादा गर्म तेल में डालना और नमबर त्री जो है वह इसका कलर जादा जीतना पसंदशा इस आप हटना डाल सकते और शूसमें और इसमें और है यूज्ञ तो आपने क तो इसमें आपने डालना है वो यूज पहले ना हो अब बिल्कुल नॉर्मल है ना थंडा ना ज़दा गरम अब हम इसके अंदर डालते रहेंगे अच्छे डालते हैं ख्याल रखिएगा कि जब इसका बतलब डीप फ्राइ करना है अपने और डीप फ्राइ करते वक जब यह उपर को आजएंगे तब आपने स्पीर इससे तेज कर देनी है तब आपने आइस्था स्पीर नहीं बलाना जब यह उपर को आ जाएंगे तब इसको ख्याल रखिएगा वरना यह होगा कि अंदर टूट जाएंगे यह इसरे बात इसको डालते साथ हिलाना नहीं है जब तक यह खुद ऊपर को नहीं आते हैं अगर आप हिलाएंगे तो यह टूट जाएंगे या तो इनकी उपर उससी के मार्क्स बन जाएंगे अब आपने तो तो लगा करके इसको हिला दें ऐसे से लगा कि ऊपर को बस करना है साइड नी चेंज करनी आपके इसकी बस तक यह साथ चिपके ना और इससाब में आप मैंने स्पीड जह वह तेज करती है यह देखिए मैंने सेब्स करने सेएड़ में करने लाइफ में करने आपने अपर से यह दिरम्यान अपर को दिरम्यान देखिए तक प्रॉब यह थो मेरी बिल्कुल तेज है कितने प्यारे बन गड़ा आपकी जो दो रहे गए वह भी फ्राइ करके आती हूं और इसको अपने फ्राइ कर लेना है यह देखें कि इसको अपड़ी शॉट करने से यह देखें कितना प्यार आया हुआ है मेरे पास अब चाशनी है जो ठंडी है गरम नहीं है नरम चाशनी में हमने इसको नहीं डाला सो में गरम गरम जो है वह इसके अंदर डाल रही हूं और यह बनाईएगा इंचारा बहुत मज़े के बनते हैं और बहुत जल्दी बन जाते हैं आपने इसको इतफ़ हिला लें अंदर ही सिर्स कलर किते मज़े का कलर लग रही है बस इसको आपने डालने के बाद आपने जो है वह इसको तकरीबन 10 मिंट के लिए रख देना है औ आपने इसको रख देना है और फिर मैं आपको दिखाती हूं कैसे बहुत जाते हैं तो यह गार्निशिंग भी हमने कर लिए और देखे कितने मज़ेदा गुलाब जामन तयार हो गए हैं तो जरूर ट्राइ कीजएगा एक में निकाल के आपको दिखा देती हूं यह जरूर ट्राइ कीजएगा जरूर ट्राइ कीजएगा अपने दौओं में याद रखीगा जानल प्लीज सब्सक्राइब कर देए अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दें अलाहाफिज